क्योंकि बहु जूट नहीं बोलती, सुधा और राकेश के तीन बेटे थे, शादी के बाद तीनों माबाप से दूर रहते और सिर्फ त्योहारों में आते, माजी, पिताजी, अगले बार आप लोग हमारे घर आईएगा? अरे नहीं बहु, सब यहीं आजाते हैं तो घर खिला खिला लगता है, हाँ बहु, तू हमेशा बुलाती है तो जरूर आएंगे तेरे पास भी, हाँ हाँ, दीदी का घर बड़ा जो है, सब कुछ आपने शादी के बाद दीदी को ही तो दे दिया था, हमें भी दिया होता तो ह हम भी बड़ा घर लेते, क्यों सुनिल, अरे नहीं, पापा ने सब को एक बराबर ही दिया है, छोटी बहु, क्या चाहिए तुम है, बोलो, वो आपके सोने की चेन वाली घरी है न, वो अगर आप मुझे, तभी वहां मजली बहु भी आ जाती है, और मुझे न, आपका मंग सना आ जाती है, आरे सुधा बहन, थोड़ी चीनी तो देना, घर में शक्कर नहीं है, और मैं मान सर पर बैठे हैं, आरे छोटी बहु, चाची को शक्कर तो दे दो, अरे मजली दीदी, आप दे दीजे न, मैं यहां कम आती हूँ, तुम मुझे पता ही नहीं, कि सासुमा सार रोज शक्कर फाकने के लिए आती हूँ, मुझे में नहीं है पता, तभी बड़ी बहु हाथ में चीनी की कटोरी लेकर आती है, चाची शक्कर, आप लोगों का बड़ा सहारा है माजी और पिताजी को, वना हम लोग तो यहां रहती ही नहीं, आप जैसे पड़ोसी हैं तो हम निश्चिनत है, और जेती रह बहु, आप तो यह घर पड़ोस कम परिवार ज्यादा लगता है, सुधा अपनी बड़ी बहु को देखकर बहुत खुश रहा करती थी, वो उससे अकसर घंटों बात भी किया करती, लेकिन दोनों दूसरी बहुं का भी वो समझती थी, कि शाय यह सोफिक के कवर और चादरे ले जा रही हूं, यहां तो ऐसी ही पड़ी रहेंगी, हाँ हाँ बहु ले जा, और कुछ चाहिए तो बोल, और तो चाहिए बहुत कुछ, पर चली कोई बात नहीं, हगली बाली जाओंगी मैं, ऐसी ही मंजली बहु भी घर का बहुत सारा सामा लगेगा, फिर उन लोगों की नई ग्रिहस्ती, इतना मत सोचा करें, समय बीटता है, ऐसे ही हर साल त्योहरों में सुधा और राकेश के बच्चों की बहु आते और जाते वक्त धेर सारा सामान पैक करकर ली जाती, लेकिन कुछी सालों में सुधा का दिहान थो जाता है, प जो ये है, ले लो, सामान में होती है एक घड़ी और एक मंगल सुत्र, मा जी ने कहा था कि वो ये घड़ी मुझे देंगी, हाँ हाँ, पिता जी मा ने सबके सामने ये घड़ी सरिता को देने के लिए कहा था, उठा लो सरिता मा की घड़ी, अब क्या था, छोटी बहु फट तरफ देखते हैं, तुझे क्या दू बेटा, पिता जी मा ने एक चीज मेरे लिए भी रखी है, सभी के कान खड़े हो जाते हैं कि आखिर सास में क्या रखा होगा बड़ी के लिए, अरे मा जी तो दीदी से प्यार भी ज्यादा ही करती थी, हमेशा उन से बात किया करती, ज जब जाने लगेंगे तो बता दूगी, बड़ी बहु के मुह से ये बात सुनकर बाकी दो बहुएं सोचने लगती हैं कि आखिर क्या है जो दीदी को सास मा दे कर गई हैं, दीदी ऐसा तो नहीं न, कि पूरे घर का आधा इसा मा बड़ी भापी को दे कर गई हो, तब ही वह क्या पता, चलाकी से पूरे घर के पेपर में साइन कर वा लिये हो, या फिर कोई छूपा गहना, आखिर मकान पूरा तो आपने सास मा के नाम ही कर रखा था ना, अब घर में ये सस्पेंस बन जाता है, कि आखिर बड़ी बहु क्या लेकर जाएगी, फिर वो दिन भी आ जात है जब बड़ी बहु के जाने का समय हो जाता है, बेटा परसो तुम चली जाओगी, बताया नहीं, मा ने तुम्हें क्या दिया, घरी और हार जो बेश किमती था, और तुम्हारी सास को सबसे ज्यादा प्रिया था, उसका तो बटवारा भी हो चुका है, अब तुम्हारी ब पिता जी, बेटा मेरे पास तो कोई पैंशन भी नहीं है और ना ही कोई प्रॉपर्टी, लेकिन आपकी पास संसकार है पिता जी, जो मेरे बच्चे आप से लेंगे, तो आपको ले जाने पर स्वार्थी है मेरा, चलिए ना पापा, सभी के सामने पिता जी बड़ी बहु औ और बेटे के साथ उनकी घर चले जाते हैं